गुराफुन गाइज, कई सारे बंदे हमारे जिम में आते हैं, तो उनका कम्प्लेण ये भी रहता है कि भीया, हम जो भी खाते हैं, हमारा शरीर लगता ही नहीं कभी, हम मोटे नहीं होता है, तो जो भी वीडियो जो वेट लॉस वाले लोग हैं, जो चाहते हैं कि यार कुछ भी खालो, तुमारा बोड़ी कभी नहीं लगता, तो उनका अभी मोटे नहीं होते हैं, ये लॉंग टर्म में बहुत प्रॉब्लम है, अगर आपका मेटबोलिसम बहुत फास्ट है, तो आप कुछ भी खाओ, आपका शरीर कभी नहीं लगता है, आपको आपका खाना जदी, डाइजस्ट हो जाता है बोड़ी में, आपको बार-बार भूप लगने रखता है, लेकिन उसके बाद भी आप मोटे नहीं हो रहें, ये बहुत लोग का प्रॉब्लम है, इन फाक्ट, जादा तर लड़कियों में भी मैंने ये चीज देखा है, कि यार, वो जो भी उनके कपड़े में ऐसे लगता है कि बस दिवाल पर कपड़े हैंक कर दिये गए, अना कोई लुक ही नहीं आता कभी तो ये प्रॉब्लम किस चीज का है, ये सारा प्रॉब्लम आता है मेटबलिसम का, जो मोटे हैं उनका मेटबलिसम वीक है, जो पतले हैं उनका मेटबलिसम स्ट्रॉंग है अगर मेटबोलिजम स्ट्रॉंग है तो यह खुश होने वाली बात नहीं है अगर बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है तो आप आप जो भी खाओगे आपका शरी कभी नहीं लगेगा अब मॉल में कपड़े खरिंदे जाओ कि कपड़े ऐसे लगें कि बस यार वो एक वाल में कपड़े हैं कर दिया वैसा लगे जा ना आपके हातों में दम या फिर कुछ फील नहीं आएगा कपड़े पहन के तो यह क्यों होता है अब इस मेटबोलिजम को हमें क्यों कैसे ठीक क करना है हमें इस चीज की उपर काम करना है तो मेटबोलिजम ऐसे बहटे-बहट तो ठीक होगा ने उसके लिए काम करना पड़े ठीक है उसके लिए कई सारी चीजे खानी पड़े कि अच्छे से डाइट लेना पड़ेगा मैं लास्ट वीडियो में बुला था कैलोरी के अध ओड़ा सा वेट गेन हो या मसल गेन हो अब मसल गेन भी बेटे बेटे नहीं होता है इन सब का सल्यूशन क्या है पता है एक्सरसाइज एक्सरसाइज करना आपके बॉड़ी में मेटबलिजम को बैलेंस्ट पनाता है स्लोली होगा लेकिन होगा बैलेंस्ट तब हो जाएगा जब आप regular एक routine में जा रहे हो आप regular खाना पीना का ध्यान रख रहे हो जूस, fruits, salads अच्छे से अच्छी चीजें जो आपको मिल रही है वो सब आप खा रहे हो दीरे दीरे आपको फरक पड़ेगा आप मोटे से पतले या पतले से मोटे बैठे बेटे नहीं हो सकते आपको उसके लिए काम करना पड़ेगा लगना पड़ेगा ठीक है पहला स्टेप क्या है पहला स्टेप है स्टार्ट एक्सरा स्टेप फूड का ध्यान रखे तीसरा स्टेप रिक्वाइट कैलोरी से जादा या कम खाएं जितना आपको जरुवत है छीक है तो टेक केर एंड कीप ट्रेनिग मेटबलिजम को बैलेंस बनाने पर काम करो बहुत बेटर लाइफसेल रहे है